यूँ तो भारत एक किस्से कहानियों वाला देश कहा जाता है, लेकिन समय समय पर यहाँ ऐसे कई रहस्यमय घटनाएँ हुई हैं, जिन्हें देखकर इंसानों को न चाहते हुए भी इन रहस्यमय घटनाओं पर यकीन करना ही पड़ता है। तो आज के इस वीडियो में हम ऐसे ही कई भारत के अनसुलझे रहस्य को आपके सामने ला रहे हैं, जिन्हें जानने के बाद यकीनन आप भी सोचने पर मजबूर हो जाएँगे। तो वीडियो को शुरू करते हैं और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक गुजारिश है कि चैनल पर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा दें। पहला अनसुलझा रहस्य कुलधारा गांव के बारे में है। जैसलमेर से 15 किलोमीटर दूर एक रहस्यमय स्थान है जिसे कुलधारा गांव के नाम से जाना जाता है। कुलधारा गांव का निर्माण बारह सौ इक्यानवे यानी कि लगभग तेरहवीं शताब्दी में हुआ था। इस गांव के बारे में ऐसा कहा जाता है कि मुख्य रूप से पालीवाल ब्राह्मणों का निवास स्थान था, लेकिन 1825 यानी कि लगभग 19वीं शताब्दी की एक रात को सारे लोगों ने अचानक ये गांव खाली कर दिया। कुलधारा गांव के लोगों के अचानक गायब होने के इस रहस्य को आज तक कोई भी नहीं सुलझा पाया है और तब से लेकर अब तक ये गांव ऐसे ही खाली पड़ा है। सुनने में ये भी आया है कि अगर किसी ने इस गांव की ज़मीन को हथियाने की कोशिश भी की है तो उसकी रहस्यमय रूप से मृत्यु हो जाती है। और तो और राजस्थान सरकार ने यहाँ किसी प्रकार के कंस्ट्रक्शन करने पर रोक भी लगा दी है। अब कुलधारा गांव के लोगों का इस गांव में लगभग सात शताब्दियाँ गुजारने के बाद अचानक गायब हो जाना हमारे लिए आज भी एक अनसुलझा रहस्य बना हुआ है और आज तक इस बात को कोई भी नहीं जान पाया है कि आखिरकार कुलधारा गांव के लोग गए तो गए कहाँ। दूसरा अनसुलझा रहस्य प्रहलाद जानी के बारे में है। एक आदमी बिना कुछ खाए पिए कितने दिनों तक जिंदा रह सकता है? दस दिन, बीस दिन या फिर एक महीना? लेकिन आप ये जानकर हैरत में पड़ जाएंगे कि भारत में एक ऐसा इंसान भी है जो पिछले सत्तर सालों से बिना कुछ खाए पिए भी जिंदा है। जी हाँ, इस व्यक्ति का नाम प्रहलाद जानी है। गुजरात में रहने वाले तिरासी साल के प्रहलाद जानी दावा करते हैं कि उन्होंने पिछले सत्तर सालों से न कुछ खाया है और न ही पिया है। इस रहस्य को जानने के लिए डॉक्टरों की एक टीम साल 2010 में 22 अप्रैल से लेकर 6 मई तक लगभग 15 दिन कैमरे की मदद से प्रहलाद जानी पर नज़र रखी और नतीजे देखकर डॉक्टर की टीम भी दंग रह गई। जहां साइंस ये दावा करती है कि एक इंसान बिना कुछ खाए पिए कुछ हफ्तों तक और बिना पानी पिए सिर्फ तीन से चार दिन ही जिंदा रह सकता है, वही प्रहलाद जानी का पिछले सत्तर सालों से बिना कुछ खाए पिए जिंदा रहना अपने आप में एक बहुत बड़ा अनसुलझा रहस्य है। तीसरा रहस्य जोधपुर का सोनिक बूम के बारे में है। घटना 18 दिसंबर 2012 को राजस्थान के एक छोटे शहर जोधपुर की है। यहाँ के लोग अपनी सामान्य दिनचर्या में व्यस्त थे, तभी लोगों ने एक दिल दहला देने वाली एक अजीबोगरीब आवाज़ सुनी। ये आवाज़ ऐसी प्रतीत हो रही थी मानो आसमान में कोई विस्फोट हुआ था। ये आवाज़ इतनी तेज़ थी कि आसपास के देशों में भी साफ तौर पर सुनी गई थी।
दोस्तों, जब कोई प्लेन साउंड की स्पीड से ज़्यादा रफ्तार से चलती है तो उनके आसपास में टकराने से एक आवाज़ उत्पन्न होती है जो सुनने में किसी भारी विस्फोट की तरह मालूम होती है। इस आवाज़ को सोनिक बूम्स के नाम से जाना जाता है। जोधपुर में सुनाई देने वाली आवाज़ वैसे ही प्रतीत हो रही थी जैसे कि सोनिक बूम, लेकिन भारतीय मिलिट्री ने इस बात को साफ इनकार कर दिया कि उन्होंने इस दिन जोधपुर पर या फिर इसके आसपास के इलाके में कोई भी ऐसी प्लेन नहीं उड़ाई जिसके कारण इतनी तेज़ आवाज़ पैदा हो। अब यह आवाज़ आई कहाँ से, आज भी यह हमारे लिए एक अनसुलझा रहस्य बना हुआ है। चौथा रहस्य उत्तराखंड का रूपकुंड झील के बारे में है। रूपकुंड उत्तराखंड में स्थित एक रहस्यमय झील है जिसे कंकाल की झील भी कहा जाता है। इस झील की खोज 1942 में सर्द मौसम में की गई थी और उस समय ये झील कंकालों से पूरी तरह जमी हुई थी। आगे गर्मियों में जब यहाँ बर्फ़ पिघली तो इस झील में और इसके आसपास और भी कंकाल पाए गए, यानी कि जितने पहले थे उससे और अधिक मात्रा में यहाँ कंकाल पाए गए। इस रहस्यमय झील के बारे में लोग तरह तरह की बातें करते हैं, जहाँ कुछ लोग इसे विस्फोट में मारे गए जापानीज सिपाहियों की कंकाल बताते हैं, तो वहीं कुछ दूर लोग इसे अचानक जानलेवा और मूसलाधार बारिश होने के कारण मारे गए इंसानों का कंकाल बताते हैं। हालांकि इस रूपकुंड झील का सच क्या है ये आज तक किसी को नहीं मालूम और ये आज भी हमारे लिए एक अनसुलझा रहस्य बना हुआ है। पांचवा रहस्य नौ अज्ञात लोग के बारे में है। इन नौ अज्ञात लोगों को सोसाइटी के बारे में जानने के लिए हम वक्त के पीछे सम्राट अशोक के कार्यकाल यानी कि दो सौ तिहत्तर बीसी में ले चलते हैं। कलिंगा के युद्ध को जीतने के बाद सम्राट अशोक ने मानवता और विकास की रक्षा के लिए नौ लोगों की एक सीक्रेट सोसाइटी बनाई थी। इन नौ लोगों को अशोक ने नौ डिफरेंट किताबें थमाई। इन किताबों में मानव जीवन, युद्ध कला, प्रकाश की गति और यूएफओ जैसी दुनिया भर की अद्भुत बातें थी। इन किताबों को पढ़कर कोई भी कुछ भी कर सकता था और पूरी दुनिया को भी बदल सकता था। इन किताबों के साथ सम्राट अशोक ने उन नौ लोगों को ये जिम्मेदारी भी दी थी कि उन्हें हर हाल में इन किताबों को किसी गलत हाथ में पड़ने से बचाना है, क्योंकि इन किताबों में छिपे ज्ञान से कोई भी सर्वशक्तिमान बन सकता था और इनका गलत हाथों में पड़ने पर दुनिया का विनाश भी किया जा सकता था। सम्राट अशोक ने उन नौ लोगों को ये भी आदेश दिया था कि ज़रूरत पड़ने पर इन किताबों का उपयोग मानवता की भलाई के लिए किया जाए। ऐसा माना जाता है कि सम्राट अशोक की ये सीक्रेट सोसाइटी आज भी इस दुनिया में मौजूद है, लेकिन इन नौ लोगों की पहचान क्या है ये आज भी भारत के अनसुलझे रहस्य बने हुए हैं और ये नौ लोग हैं कि कौन और कहाँ पर रहते हैं इसको आज तक कोई भी नहीं जान पाया है और उस किताब के बारे में भी कोई नहीं जानता। नीचे कमेंट करके बताएं कि ये वीडियो भारत के अनसुलझे रहस्य आपको कैसी लगी और आपको ये वीडियो पसंद आया तो कृपया इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए। आप ऐसे और भी रोचक वीडियो के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल it's loop को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं।